हलो दोस्तों स्वागत हैं हमारे चैनल में और आप देख रहे हैं इसके इन टेकनिकल न्यूज और आज की जो टेकनिकल वीडियो है जो यहां पर आप देख सकते हैं यह टेक्टर का जो बेक पोजिशन है और यह सामने रिप्लेक्शन है और इसके सीट के निचे यहां पर एक सोकेट है अलग-अलग टेक्टर के अंदर या सीट के पीछे वाले भाग पर या पीछे ये इसे सोकेट लगा होता है इसके अंदर कापी सारे वायर होते हैं अलग-अलग कलर के होते हैं इसके उपर एक कोटिंग होती है केबल की तो ये क्या काम आता है किसके लिए होता है और बहुत सारे किसानों को पता नहीं, इसके बारे में तो ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं, आज के भाई ये जो so kit है इसके अंदर क्या है, कैसे work करता है, यह तो चलिए इसी के बारे में आपको जानकारी देते हैं तो सबसे पहले वीडियो आप पूरा देखिए इसकिप मत करिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए और अगर पता है तो कोई बात नहीं और नहीं पता है तो वीडियो को आप पूरा देखिए तो सारी जो टेक्टर कंपनीज हैं वो ये सोकिट देती हैं और इसका यूज बहुत सारे किसान भाई करते हैं और जो नहीं करते हैं उनके लिए अच्छा सा वीडियो है आज आप अच्छे से देख लें इनको तो इसके अंदर आप देखेंगे यहां पर जो यह four आपको जो connector दीख रहे हैं इसके अंदर यह female connector है four और इसके अंदर three male connector है यहां पर देगए आप ये कि अंदर देगे अफ्चे से कि तीन तो टिल्द यह यह पर यहal यह है और यह चार जो पिन है वह मेल है तो यह स्थ हैएक स्थोगंच इता सी जो कंडेकर आता हैं वह आप वो आपको मार्केट से खरीद के लाना है और आप जो टेक्टर के पीछे ट्रोली अटेज करते हों तो उसके पीछे आपको क्या लगा सकते हैं उस ट्रोली के पीछे तो आपको इसा एक फिमेल और मेल दोनु मिक्स में एक कनेक्टर आता है इसमें अटेजमेंट करने के लिए, वो मर्केट में आपको मिल जाएगा, तो वो अगर आपके ट रोली है, अगर आप रोड के उपर चलते हो, तो उसके लिए आपको, यहां पर जो एंडिकेटर हैं, पीछे वाले, तो trolley के अंदर भी आपको पीछे indicator और brake light और parking light इसको trolley के पीछे लगाने के लिए जब power supply चाहिए और उसको अपन tector के main switching से या अपने indicator switch से control करते हैं तो ये सारे जो वायर है आपके यो पीछे जो आप tector के indicators होते हैं उनसे connect रहते हैं यहाँ पर आप देखेंगे जो साथ वायर हैं अंदर एक ग्राउंड का हैं और बाकी छे वायर हैं तो दोनु तरफ आपके पार्किंग लेंप के होगे दो दो ब्रेक लाइट के होगे दो आपके हेड लाइट है ओन करते हो उसमें लाइट ओन के तो यह छे वायर आपको के अंदर आप जैसे ही पीछे आप अटेच्मेंट करके इसमें वो सोकिट लगा दोगे तो फिर सारे जो आपके टेक्टर के जो में स्विच हैं वहां से कंट्रोल हो जाएंगे आपकी जो भी एंपलिमेंट हैं अगर आप थ्रेसर के अंदर लगाना चाहते हो ट्रोली के अ पोकिट दिया हुआ है तो यह वीडियो आपको कैसा लगा अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेर कीजिए कमेंट कीजिए और मैं मिली हमारी नेक्स्ट वीडियो में जैहिन